हेलो दोस्तों, आज मैं शेयर करने वाली हूँ आप लोगों के साथ बहुत ही इजी तरीके से inverter की क्लीनिंग। आजकल दिवाली का समय चल रहा है और inverter घर की सारे चीज़ों की सफाई चल रही है, तो बहुत ही इजी तरीके से मैं आज क्लीनिंग बताऊंगी। तो चलिए हमारे साथ बने रहिए। और ये है inverter, आप देख सकते हैं कि कितना गंदा हो चुका है, बहुत दिनों से मैं इसे साफ़ नहीं की थी। तो ये डस्ट जमते जमते और क्या होता है ना, किचन में जब काम होते हैं तो उसका ऑयल इस पे आकर के जम जाता है और बहुत ज़्यादा ये गंदा हो जाता है। तो बहुत दिनों से मैं इसे अच्छे से साफ़ नहीं की थी, तो मैं इसे साफ़ कर रही थी कॉलिन वगैरह से, तो वो साफ़ हो नहीं रहा था। तो मुझे एक ट्रिक मिला जो कि बहुत ही आसान तरीके से इसे साफ़ कर देता है। तो ये है कॉलगेट। कॉलगेट बहुत ही आसान तरीके से साफ़ करता है। मैं आपको बताऊंगी बहुत ही इजी सा टिप्स जो आप हर चीज़ को इससे साफ़ कर सकते हैं। आपके पंखे में जो ऑयल आ जाता है, चाहे स्विच बोर्ड में ऑयल आ जाता है, जो भी चीज़ में ऑयल का ये जितना भी चीज़ होता है वो बिल्कुल आसान तरीके से ये साफ़ कर देता है। तो चलिए मेरे साथ बने रहिए और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ शेयर कर दीजिए। ये है मिसवाक का कॉलगेट, क्योंकि कॉलगेट नहीं था तो मिसवाक का मैं ली हूँ और ये भी बहुत अच्छा काम करता है। बस सेम प्रोसेस दोनों का है और इसलिए मैं इसे इससे ही कर रही हूँ। तो इसे क्या करना है, पूरे अच्छे से इसे अपने स्क्रबर पे लगा लेना है और उसके बाद इसे इसी से पूरे अच्छे से रगड़ना है, क्योंकि inverter में लाइट रहता है तो इसलिए बिजली का काम में थोड़ा सा पानी का कमी करके करना चाहिए, जिससे कि करंट वगैरह ना लगे और स्विच को ऑफ़ कर दीजिएगा। तो इस तरीके से मैं पहले अभी स्विच को ऑफ़ नहीं की हूँ, ऊपर कर रही हूँ, इसलिए जब मैं नीचे जाऊँगी तो फिर स्विच को ऑफ़ कर दूँगी, क्योंकि बहुत अच्छे से क्लीन हो जाता है। और देखिए एक बार लगाने के बाद ही देखिए कितना अच्छा हो गया। अगर दो बार इसे अच्छे से लगाएंगे तो पूरा अच्छा सा क्लीन हो जाएगा और बहुत ही इजी तरीका है। इस तरीके से आप कर सकते हैं। मैं गर्म पानी अगर लेंगे आप तो और भी अच्छा होगा, लेकिन मैं तो ठंडा पानी से ही की थी, बहुत अच्छे से हुआ है। आप जब लास्ट में देखेंगे inverter मेरा एकदम चमक रहा है। तो प्लीज़ आप लोगों को पसंद आए तो दूसरों के साथ शेयर भी कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।
क्योंकि अभी दिवाली के टाइम में आदमी हम लोगों को उतना टाइम भी नहीं मिल पाता है और हाथ रगड़ते रगड़ते हाथ दर्द करने लगता है। तो इसलिए मैं आपको हल, एकदम आसान सा टिप्स बता रही हूँ। इस तरीके से अगर करेंगे तो आपके inverter, आपके मिक्सी जा, मिक्सी जितने भी चीज़ हैं बहुत आसानी से साफ़ हो जाएगा। जितना पंखा वगैरह साफ़ करने में बहुत ही परेशानी होती है तो वो बिल्कुल अच्छे से साफ़ हो जाएगा। तो यहाँ देखिए ये कितना अच्छा सा क्लीन हो चुका है। तो मैं आपको अब दिखा रही हूँ जब मेरा क्लीनिंग हो गया था उसके बाद का पिक्चर है ये। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये कितना अच्छा से क्लीन हुआ है, एक भी डस्ट नहीं है, एकदम न्यू लग रहा लग रहा ही नहीं रहा है कि ये पुराना है, क्योंकि ये मेरा 20 साल पुराना inverter है और ये देख सकते हैं कि कितना अच्छा से क्लीन हुआ है। तो चलिए इसे शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिए प्लीज़। मैं बार-बार बोलती हूँ, लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिए। Thank you, मिलते हैं दूसरे वीडियो में। Bye bye.